हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UP NHM CHO भर्ती 2024। दोस्तों, यूपी एनएचएम की तरफ से 7401 पदों पर सीएचओ ऑफिसर की भर्ती आ चुकी है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में सबसे पहले जिला वाइज वैकेंसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जी हां, आपके ज़िले में कितनी वैकेंसी है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको बता दें, देखिए 5582 पदों पर जब भर्ती निकाली गई थी उस समय कितनी वैकेंसी थी और अब जो है कितनी वैकेंसी हो चुकी है, इसकी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ जानकारी दे दूँ। पहले जो है अंबेडकर नगर से 12 वैकेंसी थी, लेकिन अब जो है देखोगे 41 वैकेंसी हो चुकी है। और पहले जो है आगरा से कितनी वैकेंसी थी तो चलिए देख लेते हैं। जब 5582 पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी उस समय देखिए आगरा में जो है 68 वैकेंसी, अलीगढ़ में जो है 45 वैकेंसी और अंबेडकर नगर में जो है 12 वैकेंसी। तो चलिए अब देखते हैं कितनी वैकेंसी यहाँ पे हो चुकी है। अगर मैं बता दूं तो देखिए 119 वैकेंसी अब हो चुकी है आगरा में और अलीगढ़ में 71 वैकेंसी हो चुकी है और अंबेडकर नगर में जो है 41 वैकेंसी हो चुकी है। तो पहले अंबेडकर नगर में 12 वैकेंसी थी, लेकिन अब जो है 41 वैकेंसी हो चुकी है। तो काफ़ी काफ़ी वैकेंसी बढ़ चुकी है। तो आपके ज़िले में कितनी वैकेंसी हो चुकी है इस समय, इसकी जानकारी चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो यूपी एनएचएम की वेबसाइट जो है ओपन हो चुकी है। आप लोगों को सबसे पहले लेके चलेंगे रिक्रूटमेंट करियर पेज पर। अभी बात करेंगे 7401 वैकेंसी जो हो चुकी है, इसका आज से ऑनलाइन शुरू हो चुका है। आप लोग सेवेंटी नवंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे डिटेल्स में जो है आपको कॉरिजेंडम नोटिस मिल जाएगी, इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो आपको जो है वैकेंसी की डिटेल्स मिल जाएगी। ऊपर आप लोग देख सकते हो यहाँ पे 7401 वैकेंसी है। तो अब जो है आपकी जिला वाइज कितनी वैकेंसी हो चुकी है, चलिए टोटल 75 डिस्ट्रिक्ट की जो है वैकेंसी डिटेल्स यहाँ पे देखने वाले हैं। आपको नीचे आना है और दो पेज का यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। ये देखिए यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी डिटेल्स। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, काफ़ी अच्छी वैकेंसी पे बढ़ाई गई है। पहले आगरा में जो है 68 वैकेंसी थी, लेकिन अब 119 वैकेंसी हो चुकी है। अम्बेडकर नगर में पहले 12 वैकेंसी थी, लेकिन अब देखोगे तो कितनी वैकेंसी हो चुकी है, 41 वैकेंसी हो चुकी है। तो इसके पहले कितनी वैकेंसी थी, अब कितनी वैकेंसी हो चुकी है। टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है, टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे वैकेंसी कम है, इसके लिए एक स्पेशल वीडियो अलग से आएगी, आप लोग थोड़ा वेट करिए। अभी इस वीडियो में हम बात करेंगे टोटल पचहत्तर जिलों में कितनी वैकेंसी अब हो चुकी है। आगरा में 119 वैकेंसी हो चुकी है, अलीगढ़ में इकहत्तर वैकेंसी हो चुकी है, अंबेडकर नगर में इकतालीस वैकेंसी हो चुकी है, अमेठी में 85 वैकेंसी हो चुकी है, अमरोहा में 39 वैकेंसी हो चुकी है, औरैया में जो है फोर्टी टू वैकेंसी हो चुकी है। अयोध्या में जो है नाइन्टी सेवन वैकेंसी हो चुकी है। आजमगढ़ में वन हंड्रेड थर्टी वैकेंसी हो चुकी है। बागपत में थर्टी फाइव वैकेंसी हो चुकी है। बहराइच में जो है two hundred fifty seven vacancy हो चुकी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है बहराइच में। बलिया में जो है वन सिक्सटी वन वैकेंसी है, यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। बलरामपुर में वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन vacancy है। बांदा में जो है वन हंड्रेड इलेवन वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। बाराबंकी में जो है one hundred forty one vacancy है। बरेली में जो है सिक्सटी वन वैकेंसी, बस्ती में जो है सिक्सटी सेवन वैकेंसी है और भदोही में जो है एटी एट वैकेंसी है। बिजनौर में जो है सिक्सटी नाइन वैकेंसी है और बदायूं में जो है वन हंड्रेड फोर्टी वैकेंसी है, वन हंड्रेड फोर्टीन वैकेंसी है। बुलंदशहर में जो है सेवेंटी थ्री वैकेंसी है। चंदौली में जो है फिफ्टी सेवन वैकेंसी है और चित्रकूट में जो है थर्टी फोर वैकेंसी है। देवरिया में एक सौ चालीस वैकेंसियाँ हैं। एटा में ट्वेंटी फोर वैकेंसी है। इटावा में थर्टी फोर वैकेंसी है। फर्रुखाबाद में सिक्सटी टू वैकेंसी है। फतेहपुर में एट्टी फाइव वैकेंसी, फिरोजाबाद में जो है फिफ्टी नाइन वैकेंसी है और गौतम बुद्ध नगर में जो है फिफ्टी वैकेंसी, गाजियाबाद में फोर्टी सिक्स वैकेंसी, गाजीपुर में टू हंड्रेड फिफ्टी वैकेंसी, गोंडा में one hundred eighty two vacancy, Gorakhpur में नाइन्टी वन वैकेंसी, हमीरपुर में एट्टी सिक्स वैकेंसी, हापुड़ में जो है थर्टी एट वैकेंसी है, हरदोई में टू हंड्रेड टू वैकेंसी, हाथरस में ट्वेंटी थ्री वैकेंसी, जालौन में one hundred twenty one vacancy, Jaunpur में टू हंड्रेड सेवेंटी वन vacancy, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। जौनपुर में टू हंड्रेड सेवेंटी वन vacancy है और एक जगह तीन सौ प्लस वैकेंसी है, अभी दिखाऊंगा। झांसी में फिफ्टी टू वैकेंसी, कानपुर देहात में सेवेंटी टू वैकेंसी, कानपुर नगर में एक सौ पंद्रह वैकेंसी, कासगंज में ट्वेंटी एट वैकेंसी, कौशाम्बी में एट्टी नाइन वैकेंसी और फोर्टी फाइव नंबर देखिए कुशीनगर में थ्री हंड्रेड नाइन वैकेंसी, कुशीनगर में तीन सौ नौ वैकेंसी है। ये आप लोग देखिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ज़बरदस्त वैकेंसी है। कुशीनगर में जो है तीन सौ नौ वैकेंसी, लखीमपुर खीरी में जो है two hundred twenty eight vacancy, Lalitpur में एट्टी सिक्स वैकेंसी है और अगर बात करते हैं लखनऊ में जो है नाइन्टी वन वैकेंसी है, महाराजगंज में जो है टू हंड्रेड ट्वेल्व वैकेंसी, महोबा में फिफ्टी थ्री वैकेंसी, मैनपुरी में दोस्तों सेवेंटी फोर वैकेंसी है और मथुरा में जो है one hundred forty one vacancy, Mau में जो है एटी एट वैकेंसी, मेरठ में जो है फिफ्टी टू वैकेंसी, मिर्जापुर में सेवेंटी वैकेंसी, मुरादाबाद में थर्टी टू वैकेंसी, मुजफ्फरनगर में थर्टी सिक्स वैकेंसी और पीलीभीत में जो है एटी सेवन वैकेंसी, प्रतापगढ़ में टू हंड्रेड टेन वैकेंसी, प्रयागराज में जो है वन हंड्रेड फोर्टी वैकेंसी, रायबरेली में जो है one hundred thirty vacancy and Rampur में फिफ्टी फोर वैकेंसी और सहारनपुर में सेवेंटी वन वैकेंसी, संभल में जो है फिफ्टी फोर वैकेंसी है, संत कबीर नगर में सेवेंटी एट वैकेंसी है, शाहजहाँपुर में वन हंड्रेड फाइव वैकेंसी है, शामली में जो है ट्वेंटी एट वैकेंसी है, श्रावस्ती में जो है थर्टी सिक्स वैकेंसी, सिद्धार्थनगर में जो है 113 वैकेंसी है, सीतापुर में जो है 193 वैकेंसी है और सोनभद्र में जो है 63 वैकेंसी है, सुल्तानपुर में 124 वैकेंसी है, उन्नाव में जो है 114 वैकेंसी है और वाराणसी में जो है 111 वैकेंसी है। 7401 वैकेंसी यहाँ पे हो चुकी है। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि कुशीनगर में 309 वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी। प्रतापगढ़ में 210 वैकेंसी, प्रयागराज में 140 वैकेंसी, रायबरेली में 130 वैकेंसी, शाहजहांपुर में 105 वैकेंसी, सिद्धार्थनगर में 113 वैकेंसी, सीतापुर में एक सौ तिरानवे वैकेंसी, सुल्तानपुर में 124 वैकेंसी, उन्नाव में 114 वैकेंसी, वाराणसी में 111 वैकेंसी। ये जो जिला है काफ़ी अच्छी वैकेंसी यहाँ से है। मथुरा में भी वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, 141 वैकेंसी। महाराजगंज में 212 वैकेंसी है, लखीमपुर खीरी में 228 वैकेंसी और कुशीनगर में 309 वैकेंसी, कानपुर नगर में 115 वैकेंसी, दो सौ इकहत्तर वैकेंसी जौनपुर। कुशीनगर में नंबर वन वैकेंसी है, कुशीनगर में 309 वैकेंसी। इसके बाद जौनपुर में दो सौ इकहत्तर वैकेंसी, हरदोई में 202 वैकेंसी, गाजीपुर में 250 वैकेंसी, गोंडा में एक सौ बयासी वैकेंसी। कुशीनगर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है 309 वैकेंसी है, फिर जौनपुर में दो सौ इकहत्तर वैकेंसी, इसके बाद गाजीपुर में 250 वैकेंसी। ये जो थ्री डिस्ट्रिक्ट मैंने आपको बताया है ज़बरदस्त है। इसके बाद बहराइच में भी जो है दो सौ सत्तावन वैकेंसी है। गाजीपुर से अच्छी वैकेंसी बहराइच में है, तो बहराइच जो है नंबर थर्ड पे है। नंबर फोर पे है गाजी, हाँ गाजीपुर है। तो नंबर वन कुशीनगर, कुशीनगर में थ्री हंड्रेड नाइन वैकेंसी, जौनपुर में, जौनपुर में two hundred seventy one vacancy, Bahraich में जो है टू हंड्रेड फिफ्टी सेवन vacancy और इसके बाद उसके बाद नंबर फोर गाजीपुर में टू हंड्रेड फिफ्टी वैकेंसी। तो नंबर वन कुशीनगर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है तीन सौ नौ वैकेंसी, नंबर टू जौनपुर में नंबर टू है दो सौ इकहत्तर वैकेंसी, नंबर थर्ड बहराइच में दो सौ सत्तावन वैकेंसी है और नंबर फोर दो सौ पचास वैकेंसी गाजीपुर में। ये टॉप फोर डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है। बाकी स्पेशल वीडियो आएगी जिसमें बात करेंगे पहले कितनी वैकेंसी थी, अब कितनी वैकेंसी हो चुकी है। और पहले पाँच पहले जो है अगर हम बात करते हैं, पहले जो है जब पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी वैकेंसी थी उस समय कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी थी, उस समय ओबीसी को कितनी वैकेंसी थी, यूआर कैटेगरी में कितनी वैकेंसी थी, एससी के लिए कितनी वैकेंसी थी। अब जो है सात हज़ार चार सौ एक वैकेंसी हो चुकी है। इस समय अब जो है कैटेगरी वाइज ओबीसी के लिए कितनी वैकेंसी है, एससी के लिए कितनी वैकेंसी है, इन सभी की जानकारी एक स्पेशल वीडियो में मिलने वाली है। जिला वाइज वैकेंसी के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। आपके ज़िले में कितनी वैकेंसी है आप हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।